मानसून सत्र का आज अंतिम दिन, लेकिन समाजवादी पार्टी और उसके सहयोगी दल आरएलडी ने आज सदन से वॉकआउट कर दिया। सरकार पर यह आरोप लगाया कि वो सदन में चर्चा नहीं चाहते, इसीलिए सत्र को भी बहुत कम समय के लिए चलाया जा रहा है। हमारे साथ में कैबिनेट मंत्री Rakesh Sachan जी हैं। मंत्री जी, आज अंतिम दिन सदन का और जिस तरह से वॉकआउट किया समाजवादी पार्टी ने, खुद अखिलेश यादव वहां पर रहे, नारेबाजी भी हुई बाहर निकलकर, कैसे आप देखते हैं?
देखिए, ये लघु सदन था, लेकिन सारे सवालों के जवाब इस सदन में आए हैं और आज वॉकआउट करने जैसा कोई इशू नहीं था और जो मुद्दे जिनका सरकार जवाब दे रही थी, जवाब वो चाहते और मिलते, तो आज वॉकआउट नहीं करना चाहिए। अंतिम समय पर वॉकआउट अब उन्होंने किया, लेकिन वॉकआउट के बाद भी जब सदन उठता है तो एक परंपरा है कि नेता लोग आ जाते हैं। जनगण मन के समय कोई इशू नहीं होता है, तब उनको आ जाना चाहिए, तो तब भी नहीं आए। अब ये तो हमें नहीं लगता है कि उनको वॉकआउट करना चाहिए।
अच्छा, एक सवाल मंत्री ये चाहेंगे कि जिस तरह से समाजवादी पार्टी ने पहले ये ऐलान किया था 19 तारीख को एक पैदल मार्च निकालेंगे, उस दिन तो रोक दिया गया, नहीं निकाल पाए, लेकिन आज पैदल मार्च करते हुए विधानसभा से और वो पूरा सपा कार्यालय तक गए।
देखिए, उस दिन भी चूँकि सरकार ने नहीं रोका था कि वो नाम है, पैदल नाम है, लेकिन जिस तरह से अराजकता करते हुए, जिस तरह से उनके साथ कार्यकर्ता थे और पैदल वो कैसे आते, आप तो यहाँ जाते हैं विधानसभा में, गेट में कौन पास देखता, क्या करता, तो उन परिस्थितियों में एक माहौल ख़राब होता, इसलिए सरकार ने रोका था। सरकार ने का कोई इशू नहीं था। आज भी वो गए, आराम से चले गए, कोई दिक्कत नहीं थी। क्या दिक्कत हुई?
अखिलेश यादव आरोप लगा रहे हैं कि सदन में जो मुद्दे थे, चाहे रोजगार का हो, किसानों का हो या तमाम सूखे की जो समस्या है, छात्रों का हो, उनके ऊपर सरकार चर्चा करना ही नहीं चाहती।
अरे, आज पूरे भी सूखे पर कृषि मंत्री जी ने पूरे विस्तार से कहाँ बाढ़ है, किन जनपदों में सूखा पड़ा है, क्या सर्वे कराया है, क्या राहत दी जा रही है, क्या बजट वितरित हो रहा है, विस्तार से भी उन्होंने चर्चा की। अब वो होते तो सुनते।
तो फिर इस वॉकआउट के पीछे का मकसद क्या लगता है?
अब वो उनको वॉकआउट नहीं रहना था, उनका जो मकसद हो या आप उनसे पूछिए, लेकिन आज उनको वॉकआउट नहीं करना चाहिए, सदन में उपस्थित रहना चाहिए और सारे विषय जिन मुद्दों को लेकर वॉकआउट किए वो सारे मुद्दे सदन में आ चुके थे, सबकी चर्चा हो चुकी थी और सबका सरकार ने विस्तार से उत्तर दिया।
तो ये थे हमारे साथ में कैबिनेट मंत्री Rakesh Sachan जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जिन मुद्दों की बात कर रहे हैं अखिलेश यादव, उन सभी मुद्दों पर सदन में खुली चर्चा भी हुई। अगर वो वॉकआउट नहीं करते तो शायद वहां पर खुद भी उन चीज़ों को सुन पाते। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।